नमो बुथाय, नमो धमाय, नमो संगाय, धम्मपद यमकवगों, जिसमें भगवान बुथा, हमें बताते हैं, मन सभी धर्मो प्रवृतियों का अगवा है, मन ही प्रदान है, सभी धर्म मनो मैं है, जब कोई वेक्ती अपने मन को मैला करके कोई वानी बोलता है, अथवा शरी पीछे ऐसे हो लेता है जिसी गाड़ी के चक्के बैलों के बैरों के पीछे-पीछे फोलेते हैं। भगवान बुद्ध हमें आगे बताते है, मन सभी प्रवुर्तियों का अगवा है, मन ही प्रदान है, सभी धर्म मनों मैं है, जब कोई वेक्ती अपने मन को उजला रखकर, कोई वानी बोलता है, अत्वा शरीर से कोई कर्म करता है, तब सुक उसके पीछे ऐसे हो लेता है, जैसे कभी संग ना छोड़ने वाली चाया साथ-साथ चलती है, मुझे कोसा, मुझे मारा, मुझे हराया, मुझे लूटा, जो मन में ऐसी काठे बांदे रहते हैं, उनका वेर, मन, शान्त कभी नहीं होता है, इस लोग में कभी वेर से वेर शान्त नहीं होता है, बलकि अवेर से वेर शान्त होता है, यही सनातन धर्म है, अनाड़ी लोग नहीं जानते कि हम यहाँ इस संसार से जाने वाले हैं, जो इसे जान लेते हैं, उनके जगड़े शान्त हो जाते हैं, अच्छी लगने वाली चीजों को शूप ही शूप देखते विहार करने वाले, इंद्रियों में असयमत, भोजन की मातरा के अजानकार, आलसी, उद्योगहीन को मार ऐसे ही सताता है, जैसे दुर्लब बुक्ष को मारूती पवन, अशूप को अशूप जानकर साधना करने वाले, इंद्रियों में सुसयत, भोजन की मातरा के जानकार, श्रद्दावान, उद्योगरत को मार उसी प्रकार नहीं हिला सकता है, जैसे वायू परवत को, जिसने काशायो चित्तमलो का त्याग नहीं किया है, वो काशाय वर्स्त धारन किये हुए, वो सैयम और सत्य से परे है, वो काशाय वर्स्त धारन करने का अधिकारी नहीं है, जिसने चित्तमलो को निकाल बहार किया है, शीलो में प्रतिष्ठित है, सैयम और सत्य से युक्त है वो निसंदे ही काशाय वस्तधारन करने का अधिकारी है जो निसार को सार और सार को निसार समस्ते है ऐसे गलत चिंतन में लगे हुए वेक्ती को सार प्राप्त नहीं होता है पगवान गुद्ध हमें आगे बताते है सार को सार निसार को निसार जानकर शुद्द चिंतन वाले वेक्ति सार को प्राप्ट कर लेते हैं जैसे बुरी तरह चायवे घर में वर्षा का पानी खुश जाता है वैसे ही अभावित चित्तमें राग खुश जाता है जैसे अच्छी तरह चायवे घर में वर्षा का पानी नहीं घुस पाता है वैसी ही शमत, विपशना, ध्यान में अच्छी तरह भाविचितम में राग नहीं घुस पाता है भगवान हमें आगे बताते हैं इस लोक में शोक करता है, मरनूपरात परलोक में शोक करता है इस लोक में प्रसन्न रहता है, मरलोप्राथ परलोक में प्रसन्न होता है, बुन्य किया हुआ वेक्ती दोनु जगा प्रसन्न होता है, वो अपने कर्मों की शुद्धता देखकर मुदित होता है, प्रमुदित होता है, वो इस लोक में संतप्त होता है, प्राण छोड़कर पर प्राण छोड़कर परलोक में आनन्दित होता है, पुन्यकारी दोनों जगा आनन्दित होता है, मैंने पुन्य किया है इस चिंतन से आनन्दित होता है, और सुगती को प्राप्थ होने पर और भी अधिक आनन्दित होता है, धर्मगरंतों का त्रिपिटक का कितना भी पाट कर लेकिन यदि प्रमात के कारण मनुष्य उन धर्मगरंतों के अनुसान आच्रन नहीं करता तो दूसरों की गौवे गिनने वाले की तरह वो अश्रमनत्व का भागी नहीं होता है धर्मगरंतों का भले ही थोड़ा ही पाट करे लेकिन यदि वो वेक्ति धर्म के अनुकुल आच्रन करने वाला होता है तो राग द्वेश और मोह को त्याक कर संपरग्यानी बन भली प्रकार विमुक्त चित्त वाला होकर इही लोग अथ्वा परलोग में कुछ भी आसकत ना क करता हुआ श्रमगरंतों का भागी हो जाता है